मडिपुर हिंसा और वहा के हालाद पर जयावच्चन के अंदाज विपक्ष से अलग क्यों विपक्षी होते हुए भी क्यों दिख रही सॉफ्ट अब इसके उपर देखे उनके उपर मैं कोई कॉमेंट नहीं करूँगी इस देश की प्रधाने मैं उस कुरसी की इज़त करती हूँ मैं ये कहना चाहती हूँ कि उस पार्टी द्वारा उनके द्वारा जितने भी स्पीचेस दिये गये हैं 2014 से लेकर आज तक उन सब को कंपेर कर लीजे आपको जवाब मिल जाएगा हर सवाल आप लोगों का जो है उस सब का जवाब उसमें मिल जाएगा देख लीजे मनिपूर के उपर भी देख लीजे पहले जो कहा हुआ था और जो आज कह रहे हैं देख लीजे मैं कुर्शी की इज़त करती हूँ, मैं उनकी अगेंस में कुछ नहीं बोलूँगी सांसद जया बच्चन के अंदाज बता रहे हैं कि इनके अंदाज में नर्मी है मणिपूर हिंसा को लेकर संसद के मौनसून सत्र में जिस तरह से कॉंग्रिस समेत तमाम विपक्षी दलों के सांसद दोनों सदनों में और सदन के बाहर भी जोरदार हंगामा करते हुए देखे जा रहे हैं और वे जिस तरह से संसद में मड़िपूर मुद्दे पर चर्चा के दोरान पीम नरेंद्र मोदी के मौजूद रहने को लेकर अड़े हुए हैं उससे अलग जयावच्चन के रुख में थोड़ी तरावट दिखाई दे रही है जया बच्चन है तो वे पक्षी दल की संसद लेकिन बाकी दलों से अलग वे प्रधानमंत्री मोदी को लेकर उतनी आकरामक नहीं दिखाई दे रही हैं उन्होंने सीधे सीधे कह दिया है कि वो प्रधानमंत्री के पद का बहुत सम्मान करती हैं और उनके खिलाफ वो कुछ भी नहीं बोलेंगी हालकि साथ ही उन्होंने ये भी कहा कि अगर आपको बैयानों और हकीकत में फर्क देखना है तो 2014 से लेकर अब तक के बैयान सुन लेने चाहिए हर सवाल का जवाब मिल जाएगा अब ये इसके उपर देखे उनके उपर मैं कोई कॉमेंट नहीं करूंगी देश की प्रधाने मैं उसको उसकुरसी की इज़त करती हूँ मैं ये कहना चाहती हूँ कि उस पार्टी द्वारा उनके द्वारा जितने भी स्पीचेस दिये गये हैं 2014 से लेकर आज तक उन सब को कंपेर कर लीजे आपको जवाब मिल जाएगा हर सवाल आप लोगों का जो है उस सब का जवाब उसमें मिल जाएगा देख लीजे मनिपूर के उपर भी देख लीजे पहले जो कहा हुआ था और जो आज कह रहे हैं देख लीजे मैं कुर्सी की इजट करती हूँ मैं उनकी अगेंस में कुछ नहीं बोलूंगी